दोस्तु हमारे चैनल घरेलू नस्के को लाइक करें, कमेंट करें, सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें नमस्कार दोस्तु दोस्तु आज हम बात करने वाले हैं अजवाइन और गुड साथ खाने के फाइदों के बारे में बात करेंगे दोस्तु अजवाइन एक मसाला है जो खाने में स्वाद बढ़ाने के साथ सेहत को भी कई लाब पहुचाता है लेकिन क्या आपने कभी अजवाइन के गुड के साथ सेवन किया है अजवाइन और गुड का एक साथ सेवन सेहत को काफी लाब पहुचाता है क्योंकि अजवाइन और गुड दोनों ही ओस्दिय गुणों से भरपूर होते हैं अजवाइन और गुड का सेवन करने से स्वास्ते समंदी कहीं समस्याएं दूर होती हैं क्योंकि अजवाइन में प्रोटीन, फाइबर, केलसम, फोसपोरस, आरन जैसे तत्तू पाई जाते हैं तो वहीं गुड में प्रोटीन, आरन, केलसम, विटामिन जैसे तत्तू मोजूद होते हैं जो स्वास्ते के लिहाज से काफी लापधायक साबित होते हैं दोस्तो आईए जानते हैं अजवाइन और गुड साथ खाने के फाइदों के बारे में, पीडियर्ड के दर्द में फाइदे मंद, दोस्तो महिलाओ को पीडियर्ड के समय पेट में दर्द और एटन की सिकात रहती हैं, लेकिन अगर आप महिलाएं पीडियर्ड के समय अजवा दोस्तो कमर धर्द की शिकायत होने पर अजवाईन और गुड़ का सेवन काफी फाइद्यमन माना जाता हैं क्योंकि अगर आप रोजाना अजवाईन के चुरन का गुड़ के साथ खुन-गुने पानी के साथ सेवन करते हैं तो इससे कमर धर्द की सिकायत दूर होती हैं सर्दी जुकाम में फायदेमंद दोस्तों सर्दी जुकाम की समस्या एक आम समस्या है लेकिन सर्दी जुकाम की सिकायत होने पर अगर आप अजवाइन और गुड का सेवन करते हैं तो यह फायदेमंद माना जाता है क्योंकि अजवाइन और गुड दोनो की तासीर गरम होती हैं जो सर्दी जुकाम को दूर करने में मददगार साबित होता है खांसी में फाइदेमंद दोस्तु खांसी की सिकात होने पर भी अजवाइन और गुड का सेवन फाइदेमंद माना जाता है क्योंकि अगर आप अजवाइन और गुड की चाय बना कर पीते हैं तो इससे खांसी की सिकायत दूर होती हैं दोस्तो बवसीर की सिकात होने पर मल त्याग करने में काफी कटनाईया होती हैं लेकिन बवसीर की सिकात होने पर अगर आप रोजाना अजवाइन और गुड की चाय या काड़े का सेवन करते हैं तो इससे मल त्या करने में होने वाली परेशानी दूर होती हैं जिससे बवसीर की बिमारी में आरा मिलता हैं दोस्तों अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इससे लाइक करें और जादा से जादा सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें